तो ये जो है ये क्वेश्चन, ये ग्राफ, ग्राफ से जो है बीटा वीटा सब फाइंड हो जाएगा। बीटा वीटा ये सारा graph, forward graph reverse graph, उसमें फॉरवर्ड में वोल्टेज बढ़ाएंगे तो ये ग्राफ ऐसे होगा, उसमें करंट बढ़ाएंगे तो वो ग्राफ ऊपर जाएगा। तो ये दो ट्रेंड समझ में आना चाहिए बस, और कुछ है नहीं इसमें। फिर एज अ स्विच अगर हमें फंक्शन करना है, ट्रांजिस्टर एज अ स्विच, तो ये जो स्विच का फंक्शन है वैसा ही नॉट गेट ट्रांजिस्टर से बनता है। ट्रांजिस्टर जो है वो नॉट गेट से ही बनता है, नॉट गेट जो है वो ट्रांजिस्टर से बनता है। तो उसमें जो है इसका फंक्शन ऐसी स्विच जैसा होता है। तो transistor as a switch, transistor as a switch, क्योंकि जो भी गेट है, जो भी लॉजिक है, उसमें कुछ तो कंपोनेंट यूज होंगे। तो जो नॉट गेट है, नॉट गेट वो ट्रांजिस्टर से बनता है और एज अ स्विच ही वो ऑपरेट करता है, ऑन ऑफ टाइप का ये ऑपरेट करेगा ट्रांजिस्टर एज अ स्विच। अब स्विच की तरह से है तो सर्किट तो यार तुम्हें याद है, मैं वही चीजें लिखूंगा, वही सारा सर्किट है, बार बार उतना डिटेल में मार्क नहीं करूंगा। ये अपना कॉमन एमिटर ही है, कॉमन एमिटर में ये सारा जो है ये अपना लूप है और यहाँ पे ये दोनों बैटरी हैं, ये जो है सीसी वाली बैटरी है और ये जो है आरओ है और यहाँ पे आरआई है, ये बीबी वाली बैटरी है और ये ऐसे हो गया। अपना आउटपुट यहाँ पे है, बात इसमें समझने वाली ये है, और इनपुट यहाँ पे है, ठीक है। इनपुट के लिए बताया था कि इसमें कई बार ऐसे भी दिखाया जा सकता है कि एक एसी टाइप का एसी सिग्नल दिखा दिया जाए। तो ये है अपना आरआई। तो हम यहाँ से इक्वेशन से क्या लिखे थे कि वी बी बी जो है, V B is equal to I B R I plus V B E, मतलब V B is the input voltage. Input voltage कैसे भाई, ये ज-, इसको ना दिखा के मैं ऐसे भी दिखा सकता हूँ कि एक ये है और एक ऐसे है, है ना, ये कंबाइंड जॉइंट वेंचर ऐसा है।
Yes sir.
अब ये अगर मैग्नी ये जो है वैरी करता है ऐसे, मान लो कि ये बताया था कि फाइव से फाइव से माइनस फाइव जा रहा है और ये मान लो फाइव है, ये फाइव नहीं जीरो नहीं होने देंगे, ये टेन रहेगा, टेन सेलेक्ट करेंगे तो ये फिफ्टीन से लेके फाइव तक वैरी करेगा। तो ऐसे पल्सेटिंग इनपुट मिलेगा हमें, तो उसको हम ऐसे भी दिखा सकते हैं कि ये वेरिएबल टाइप का है। तो ये हो जाएगा V I input is equal to I B R I plus V B E. Output, output, output जो है, आउटपुट अपना इसके क्रॉस है एज पर एनसीईआरटी।
ठीक है, आउटपुट हमारा चेंज भी हो सकता है, कोई कोई करना चाहे तो कर सकता है, तो जो होगा वो हम इक्वेशन लिख के उसके अकॉर्डिंग आंसर देंगे, कुछ ऐसा नहीं है। तो ये आउटपुट है, तो इस आउटपुट में, इस आउटपुट का इक्वेशन क्या होगा भाई, V O minus I B R B. तो this is equal to V C E. क्या ये बात समझ रहे हो? ये वी सी ई जो है, जो इस पॉइंट का वोल्टेज है वही कलेक्टर का है और ये एमिटर का है, ये तो जीरो है।
जी sir.
V C E is equal to V C minus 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 I C R O minus R O.
V C C plus minus minus हाँ
So V O हो गया ये। अब इसमें हम ग्राफ प्लॉट करेंगे, ग्राफ प्लॉट करेंगे। उस ग्राफ, वो ग्राफ जो है क्या है, input voltage and output voltage. यहाँ पे डिपेंडेंट वेरिएबल आउटपुट वोल्टेज और यहाँ पे इनपुट वोल्टेज। और इस ग्राफ को हम बोलते हैं transfer characteristic. Transfer characteristic, characteristic, transfer characteristic, transfer characteristic मतलब इनपुट वोल्टेज और आउटपुट वोल्टेज का ग्राफ वेरिएशन। तो इनपुट वोल्टेज जब अपना input voltage less than point seven volt है, लेस देन पॉइंट सेवन वोल्ट है सिलिकॉन के लिए, बाकी के लिए पॉइंट थ्री हो सकता है भाई। फॉरवर्ड में है इनपुट लूप, इनपुट लूप का एक voltage, minimum voltage, knee voltage, threshold voltage, उससे कम है तो आई बी जीरो है, आई बी जीरो है तो आई सी भी जीरो है, आई सी जीरो है तो आउटपुट सी सी के बराबर है। मान लो ये टेन वोल्ट है तो टेन वोल्ट मिलेगा हमें, आई सी जीरो हो गया तो हमें टेन वोल्ट मिलेगा, यहाँ पे मिला है ऐसा टेन वोल्ट, तो ये टेन वोल्ट कांस्टेंट रहेगा कब तक, जब तक यहाँ पे पॉइंट सेवन रहेगा।
जीरो पॉइंट सेवन तक।
पॉइंट सेवन के बाद जब इनपुट अपना पॉइंट सेवन से क्रॉस करेगा तो आई बी इंक्रीज होना स्टार्ट होगा, आई बी इंक्रीज होगा तो आई सी भी इंक्रीज होगा और आउटपुट जो टेन वोल्ट से है वो डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाएगा, है ना। ये टर्म बढ़ता जाएगा तो ये टेन वोल्ट मान लो लिया, बैटरी टेन वोल्ट की है तो टेन वोल्ट माइनस वाली जो क्वांटिटी है वो बढ़ती जाएगी। रेजिस्टेंस टेन ओम है, आईसी मान लो वन एम्पियर है, टू एम्पियर है, थ्री एम्पियर है, ये बढ़ता जाएगा तो वो सब्ट्रैक्ट होता जाएगा। तो ये ऐसे डिक्रीज होता जाएगा, ये डिक्रीज होता जाएगा ऐसे, ये ऐसे डिक्रीज होता जाएगा। डिक्रीज होते होते बट आईसी की वैल्यू इनफाइनाइट टाइम तक नहीं बढ़ सकती है। आईसी की वैल्यू ऐसा नहीं है कि आईसी जो है बढ़ता ही जाएगा कंटिन्यूअसली, आईसी की वैल्यू एक सैचुरेशन वैल्यू तक पहुंच जाएगी कि यहाँ से ये जो हमारा आउटपुट कैरेक्टरिस्टिक मिला है इस आउटपुट का रिवर्स बायस में, रिवर्स बायस में जो है सैचुरेशन पॉइंट पे मिलेगा ही।
रिवर्स
तो जब सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच जाएगा तो उसमें क्या होगा, उस टाइम पे जो अपना आउटपुट वोल्टेज है वो कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये वोल्टेज कुछ मिला 10 volt, 2 volt, 6 volt, depending on the multiple factor. मान लेते हैं ये 2 वोल्ट कुछ है, 2 वोल्ट टिपिकल वैल्यू 2-3 वोल्ट के आसपास ऐसा कुछ हुआ। तो उसके बाद ये सैचुरेशन वैल्यू पे पहुंच गई, ये जो है उसके बाद ऐसे सैचुरेशन वैल्यू पे पहुंच जाती है। थियोरेटिकली क्या हो जाना चाहिए, कांस्टेंट, बट ठीक है कुछ थोड़ा बहुत डेविएशन माइनर, तो ये हो गया। तो इसमें वोल्टेज अगर है तो आउटपुट में करंट जीरो है, जिसको हम बोलेंगे कट ऑफ रीजन, कि जो ट्रांजिस्टर है वो कट ऑफ स्टेज में है, कट ऑफ स्टेज में है, बाहर कोई करंट नहीं है, बाहर कोई करंट नहीं है, वोल्टेज कम है तो बाहर कोई करंट नहीं है। फिर वोल्टेज मान लो सडनली 2 वोल्ट हमने इंक्रीज कर दिया, 2 वोल्ट अगर इंक्रीज किया वोल्टेज, अगर मुझे इसको एज ए स्विच ऑपरेट करना है तो अगर ऑफ रखना है तो मुझे वोल्टेज इतना रखना होगा, अगर ऑन करना है उसको तो ऑन करने के लिए 2.5 अप्लाई करना होगा, या जो भी ये टिपिकल वैल्यू आएगी वो तो बहुत सारे फैक्टर के ऊपर डिपेंड करता है। मैंने एक वैल्यू ऐसे ले लिया 2 वोल्ट, 5 वोल्ट, 3 वोल्ट ऐसा कि 0.7 के बाद की किसी वैल्यू के बाद जो है वो सैचुरेशन स्टेज पे पहुंच जाएगा। तो जब सैचुरेशन स्टेज पे पहुंच जाएगा तो ये हो जाएगा, मतलब मैक्सिमम करंट है उस पर सैचुरेशन स्टेट। और इसी से पहले ये जो स्टेज है इसमें वो transistor as an amplifier work करेगा। क्यों? क्योंकि कुछ इनपुट में चेंज हो रहा है तो कुछ आउटपुट में वो चेंज देगा। इनपुट में अगर कुछ चेंज होगा तो कुछ आउटपुट में भी चेंज होगा। तो इस स्टेट को हम बोलते हैं एक्टिव स्टेट। मतलब मुझे इसी एक्टिव स्टेट में ही मुझे ऑपरेट करना है कि अगर एज ए ट्रांजिस्टर मुझे रखना है, ट्रांजिस्टर तो वही है बट बायसिंग से उसका बिहेवियर चेंज हो रहा है। तो जब मुझे एज अ स्विच ऑपरेट करना है तो मुझे कट ऑफ स्टेट में रखना है तो यहाँ रखना होगा, सैचुरेशन स्टेट में रखना है, मैक्सिमम करंट रखना है तो वो यहाँ रखना होगा। तो ये है बोलेंगे कि ऑफ है और ये क्या है, ऑन है। ये जो है ऑफ स्टेट है, जीरो करंट है, और ये है ऑन स्टेट है। मतलब अगर वहां पे बल्ब कनेक्टेड होगा और वोल्टेज इतनी होगी तो आउटपुट में बल्ब नहीं जलेगा। और जब हम हाई वोल्टेज अप्लाई कर देंगे, यहाँ पे वोल्टेज ये बढ़ा दिया तो क्या होगा, हाई वोल्टेज है तो वहां पे क्या होगी, वहां पे हाई करंट जो है फ्लो करेगी, ठीक है। तो वो सैचुरेशन वैल्यू अचीव हो जाएगा। तो वोल्टेज की वैल्यूज को चेंज करके हम उस ट्रांजिस्टर के वर्किंग को करंट जीरो या करंट मैक्सिमम को हम ऑपरेट कर देते हैं। इसके बीच में अगर होगा तो इसके बीच में इनपुट वैल्यू अगर चेंज होगी तो आउटपुट वैल्यू भी चेंज होगी। भाई अगर यहाँ पे मान लो 2 वोल्ट आई है तो 10 वोल्ट लो, 20 वोल्ट लो, 50 वोल्ट लो, करंट की वैल्यू सेम रहेगी, बाहर वाले सर्किट में करंट चेंज नहीं होगा।
ठीक है, अब वो ऑन हो गया तो ऑन हो गया
सर एक्टिव में भी तो बल्ब जलेगा।
है।
एक्टिव में बल्ब तो जलेगा थोड़ा।
हाँ, एक्टिव में जो है वो करंट की वैल्यू बढ़ती जाएगी, तो बल्ब की, बल्ब की जो ब्राइटनेस है वो बढ़ती जाएगी सैचुरेशन वैल्यू पहुँचने से पहले।
फ्लक्चुएटिंग वाला।
एक्टिव स्टेट में भी अगर ऐसा है कि हाँ भाई यहाँ पे एक बल्ब कनेक्ट कर दिया गया, ऐसा कॉमन एमिटर है, यहाँ पे एक बल्ब ऐसे कनेक्टेड है, तुमसे कोई ऐसे पूछता है कि क्या होगा, तब लॉजिक यार वही रहेगा हमेशा जो तुम जानते हो, जितने पॉइंट बताए गए लॉजिक हमारे उतने ही हैं, उसका एप्लीकेशन बहुत सारे हो सकते हैं, ऐसा है। तो स्टेटमेंट आ सकता है, तो जब ये तो जीरो से सेवन रहेगा इस स्टेट में पॉइंट सेवन तक, तो कुछ टाइम तक आफ्टर सम टाइम मान लो इसकी वैल्यू को हम वेरी करते हैं तो इसमें तो करंट जीरो रहेगी, करंट जीरो है तो यहाँ पे भी जीरो है, बल्ब विल नॉट ग्लो। जब ये इसको क्रॉस कर जाएगा तो इसमें करंट फ्लो स्टार्ट हो जाएगा, इसमें भी करंट फ्लो स्टार्ट हो जाएगी, करंट फ्लो स्टार्ट होगा तो ये बल्ब ग्लो करेगा, इसमें करंट बढ़ती जाएगी तो यहाँ भी करंट बढ़ती जाएगी तो बल्ब की ब्राइटनेस बढ़ती जाएगी, बढ़ते बढ़ते कुछ टाइम के बाद क्या होगा, वहां पे एक सैचुरेट वैल्यू ले लेगा, उसके बाद वो कांस्टेंट हो जाएगा। यहाँ वोल्टेज कम किया तो ये ऑफ हो गया, यहाँ वोल्टेज बढ़ा दिया तो ये ऑन हो गया। ठीक है, समझे?
Yes sir.
तो ये अपना जो है वो, अ, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक है, ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक है, और ट्रांसफर कैरेक्टरिस्टिक मतलब आउटपुट वोल्टेज और इनपुट वोल्टेज का ग्राफ है, और ये उसका फंक्शनिंग है एज अ स्विच। तो अपना ट्रांजिस्टर के ये ही जो इम्पोर्टेंट पार्ट्स हैं ये दोनों ही हैं, और ये ट्रांजिस्टर
सर आप स्विच के लिए कुछ बोले थे ना सर कि दोनों इनपुट सर्किट और आउटपुट सर्किट दोनों फॉरवर्ड बायस्ड में होना चाहिए।
इनपुट सर्किट और आउटपुट सर्किट
तो मतलब इनपुट लूप इनपुट लूप और आउटपुट लूप दोनों फॉरवर्ड बायस्ड में होना चाहिए सैचुरेशन पाने के लिए।
सैचुरेशन पाने के लिए दोनों फॉरवर्ड बायस में होना चाहिए। हाँ ठीक है, दोनों। तो सैचुरेशन का मतलब है कि मैक्सिमम करंट ही फ्लो हो रही है, मैक्सिमम करंट फ्लो हो रही है तो अपना ये, ये पोजीशन, ये वोल्टेज तो हमने बढ़ाई दिया है, ये वोल्टेज जो है मैक्सिमम है तो ये तो फॉरवर्ड में है ही, और ये स्टेट जो है जो आउटपुट वोल्टेज बोलेंगे वो वोल्टेज भी तो कम हो जाएगा।
हम्म,
ट्रांजिस्टर का जो मोड है सैचुरेशन वाले मोड यहाँ, अच्छा देखो, हाँ ठीक है, ये सैचुरेशन ऐसे भी हो सकता है, ये तो हमने सिर्फ इनपुट वोल्टेज को वेरी किया, इधर कोई चेंजेस नहीं है, इधर कोई चेंजेस नहीं है, ठीक है।
हाँ सर। अच्छा।
ये as a switch function operate कर रहा है। एज अ स्विच मतलब सैचुरेशन स्टेट कब आ सकती है, और जब ये दोनों फॉरवर्ड में हो तो भी हमें मिल सकता है,
तो, तो भी हमें मिल सकता है। यस सर, ठीक।
ठीक है। ये यहाँ पे हमारा एक कंट्रोलिंग पॉइंट है, स्विच मतलब एक ऑन ऑफ टाइप का है, तो सैचुरेशन स्टेट मिला। यहाँ से अगर हटा देंगे, ये फॉरवर्ड में ही हम रखते हैं और इसको भी फॉरवर्ड में कर देंगे तो भी सैचुरेशन स्टेट मिलेगी, तो भी मैक्सिमम करंट फ्लो होगी उस तरीके से भी। लेकिन हमारा कंट्रोलिंग पैरामीटर सिर्फ वी आई है, हम इसको नहीं चेंज कर रहे हैं, तब सैचुरेशन स्टेट, ठीक है।
यस सर। सर ये सब में आउटपुट वोल्टेज तो सब डिक्रीज हो जा रहा है सर।
हाँ, आउटपुट वोल्टेज डिक्रीज हो रहा है, आउटपुट वोल्टेज डिक्रीज हो रहा है, आउटपुट वोल्टेज ही तो ड्रॉ किया हुआ है, आउटपुट, आउटपुट वोल्टेज ही ड्रॉ किया हुआ है। सोचो कि कोई आउटपुट वोल्टेज अगर दूसरे के क्रॉस लेता, अगर आउटपुट वोल्टेज कोई देता कि मैं, मैं इसके क्रॉस अगर आउटपुट वोल्टेज ले रहा हूँ तो क्या हो रहा है, तो ये जीरो है तो जीरो है, यहाँ पे जीरो है, फिर ये बढ़ता जाएगा, फिर जो है कांस्टेंट लेगा,
नॉट के तो इंक्रीज होता। हम्म, यस सर।
समझ रहे हो। तो जो एनसीईआरटी का जो कन्वेंशन, जो आउटपुट मेजरमेंट के टर्मिनल्स जहाँ पे दिए हुए हैं उसके हिसाब से ही सारा ग्राफ और उसी के हिसाब से अटेम्प्ट करना है। नहीं तो अगर थ्योरेटिकली भाई कोई बोलेगा कि हाँ आउटपुट में ये आउटपुट लेता हूँ, ये मेरा आउटपुट है, तो ये आउटपुट है, तो ऐसा ग्राफ हो जाएगा, ठीक है। तो ये, तो ये अपना ट्रांजिस्टर जो है खत्म ही हो गया है, डायोड एंड ट्रांजिस्टर खत्म।
यस सर।
अब अपने लॉजिक गेट्स हैं, लॉजिक गेट्स, तो लॉजिक गेट्स, लॉजिक गेट्स जो हैं वो ऑपरेट करते हैं वही सेम स्विच टाइप के फंक्शन है कि अंडर सर्टेन लॉजिक्स जो है वो under certain logics input output को अलाउ करेंगे या ब्लॉक करेंगे। तो जो अपने बेसिक लॉजिक्स हैं, बेसिक जो लॉजिक होते हैं कहीं पे भी, कि वो लॉजिक हो जाएगा कि और है, एंड है, एंड not है, ये अपने बेसिक कंपोनेंट्स हैं किसी भी लॉजिक में। ए और बी होगा तो ये होगा। तो ये बेसिक लॉजिक्स से जो है हमारा इनपुट आउटपुट कंट्रोल होता है। तो अब ये जो लॉजिक गेट है, ये लॉजिक गेट्स अपने डायोड एंड ट्रांजिस्टर को कंबाइन करके ही बनते हैं, डायोड एंड ट्रांजिस्टर को कंबाइन करके बनते हैं। बट उस कॉम्बिनेशन पे जिसको हम बोलते हैं रियलाइजेशन ऑफ लॉजिक गेट्स, मतलब हम लॉजिक गेट्स कैसे बनाएँगे। अभी मान लो बनाने वाले पार्ट को हम छोड़ देते हैं, बनाने वाले पार्ट को हम एक्सक्लूड करते हैं और सिर्फ हम देखते हैं कि ये लॉजिक्स क्या है। तो अपने जो लॉजिक गेट्स हैं वो logic gate two input, two input मतलब, और जो बेसिक टाइप के गेट हैं कौन कौन से हैं भाई, एक तो ये है और एंड नॉट, बेसिक लॉजिक है, बेसिक लॉजिक, और उसके बाद फिर नैंड NAND and NOR, NAND NOR, ये जो गेट्स हैं
nor.
जी सर।
जो इनको कंबाइन करके बनेंगे, तो NAND and NOR gates are called universal gate, these are called universal gate. ये जो यूनिवर्सल गेट होता है, यूनिवर्सल गेट क्यों? क्योंकि इनको कंबाइन करके इनमें से कोई भी लॉजिक गेट बनाया जा सकता है। कि दो तीन नैंड को, तीन चार नैंड को कंबाइन करके जो है एंड बन सकता है, नॉट बन सकता है, और बन सकता है। तो या तो नॉर को कई सारे नॉर कंबाइन करके बन सकते हैं, नैंड कंबाइन करके बन सकते हैं। तो इसीलिए इससे हम कोई भी गेट बना सकते हैं, तो इसलिए इनको बोलते हैं नैंड और नॉर और यूनिवर्सल गेट। यूनिवर्सल गेट ये नहीं है और एंड नहीं है, ये जो है और से एंड नहीं बना सकते, और से यूनिवर्सल गेट मतलब उससे सब कुछ हो जाए, सारा कुछ। तो और से एंड नहीं बना सकते। हाँ नैंड है तो नैंड से और भी बन सकता है, नैंड से ये भी बन सकता है, ये भी हो सकता है। तो ये हुआ। फिर बाकी और दो हैं भाई, कौन से? Exclusive OR, XOR and exclusive NOR, exclusive NOR कि जो और ऑपरेटर है, और ऑपरेटर जो है वो इनपुट के ऊपर डिपेंड करता है, ए और बी और बोथ। ए और बी मतलब कोई भी है, जैसे ए और बी और बोथ मतलब पैरेलल टाइप का सर्किट है जी, ठीक है। जैसे मान लो सिंपल सा अगर रियलाइजेशन बनाना है इसको, कि मान लो तुम्हें कहा जाए लॉजिक गेट अगर बनाना है, तो ऐसे हम कर सकते हैं कि यहाँ पे कोई बल्ब कनेक्टेड है, ये जो है बल्ब कनेक्टेड है, और ये बल्ब को मैंने ऐसे पैरेलल सर्किट से ऐसे यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है, यहाँ पे बैटरी है, बैटरी है, ऐसा ऐसे जो है कनेक्ट कर दिया है, ऐसा है। अब मुझे आउटपुट मिलेगा, जो भी जो भी इनपुट होगा, इनपुट यहाँ पे जो है ये बल्ब कब जलेगा, तो ये इसके लिए हम क्या लॉजिक देंगे, ए और बी और बोथ। ए अगर क्लोज हो तो भी ये बल्ब ग्लो करेगा, बी अगर सिर्फ क्लोज हो तो भी ग्लो करेगा, या दोनों क्लोज हो तो भी ये बल्ब चलेगा। तो ये जो रियलाइजेशन है वो है लॉजिक ऑफ और, और का लॉजिक है। और का लॉजिक है मतलब कि या तो ए हो या बी हो या ए और बी हो, इसको बोलते हैं और को बोलते हैं ए और बी। तो ये दोनों, ये तीनों केसेस हैं। अब एक्सक्लूसिव और में ये वाला नहीं होता है। <clears throat> एक्सक्लूसिव आर अगर है तो हम अगर ऐसे सोचेंगे कि एक्सक्लूसिव आर कब बनेगा, जब या तो ए हो या तो बी हो, बोथ वाला केस जो है हम एक्सक्लूड कर देंगे। ये जो ए प्लस बी वाला केस है, दोनों कंबाइंड वाले केस को एक्सक्लूड किया जाता है। तो ये दो हो गए, और एक्सॉर और एक्स नॉर, XOR gate. तो exclusive OR and exclusive NOR, जिसमें ये वाली पॉसिबिलिटी को वो इग्नोर कर देता है। तो ये तो अपने बेसिक, बेसिक लॉजिक्स हो गए और एंड नॉट, और ये हो गए दो यूनिवर्सल हो गए, और ये दो एक्सक्लूसिव टाइप के हो गए। तो टोटल जो है इतने, आ, इतने जो है सेवन जो गेट्स हैं, इनका ऑपरेशन या इनका इनपुट एंड आउटपुट जो है हमें याद होना चाहिए। तो फोटो तो यार, फोटो तो इनका याद होगा कैसे होता है। और, और नॉर, और है, एंड है,
जी सर।
and not.
and Not, और गेट। तो और गेट जो है वो ऐसा कुछ होता है। ये और गेट जो है ये डायोड्स से बनाए जा सकते हैं। तो ए और गेट, ए और बी, तो टू इनपुट, टू इनपुट ए और बी, यहाँ से सी है, ए और B is equal to C, तो ये हो जाएगा इसका आउटपुट ए और बी। एंड, एंड जो है वो डी शेप का ही होता है, एंड, एंड में जो है ये डी शेप का है, ये एंड गेट है, एंड ये डी शेप का, तो ये हो जाएगा ए बी और यहाँ से आउटपुट। टू इनपुट, क्या मल्टीपल हो सकते हैं? हाँ मल्टीपल हो सकते हैं, मल्टीपल हो सकते हैं इसमें। तो, तो ये हो जाएगा A dot B, A and B,
हाँ। जी sir.
A and B, तो ये हो गया एंड ऑपरेटर, ये हो गया और ऑपरेटर। और नॉट जो है वो है इन्वर्टर, मतलब रिवर्स कर देगा। ये है अपना ट्रायंगल, ट्रायंगल, तो ये सिंगल इनपुट है, one input and one output.
जी।
तो ये ए है, तो यहाँ से जो होगा इसको हम इन्वर्टर बोलेंगे ए बार। तो जो इसका आउटपुट है वो हो जाएगा ए बार। तो सी इज इक्वल टू, जो यहाँ पे सी होगा या बी बोल देंगे, बी इज इक्वल टू वो हो जाएगा ए बार। तो आउटपुट जो है वो होगा ए बार। तो एक तो इंडिपेंडेंटली ये हो गए। अब इनका मान लो कि मान लेते हैं हम कि ठीक है ट्रूथ टेबल वगैरह तो सबका ड्रॉ कर लेंगे और उसमें जीरो वन जीरो वन ये सारा मार्क। अब जीरो वन का मतलब बहुत सारे हैं। जीरो का मतलब हो सकता है कि भाई ऑफ कंडीशन भी है, जीरो का मतलब होता है कि लो वोल्टेज भी है। तो जीरो इन द सेंस मतलब ये सारे क्या है, digital signal. Digital signal, signal जो है दो टाइप के होते हैं, analogue signal and digital signal.
एनालॉग सिग्नल जो कंटिन्यूअस वेरिएशन है, जैसे अपना अल्टरनेटिंग करंट क्या है, वो अल्टरनेटिंग करंट एक एनालॉग सिग्नल है। एनालॉग सिग्नल में चीजें वेरी करती हैं टाइम के साथ। और डिजिटल लाइफ, डिजिटल लाइफ में यस और नो इस टाइप का है। तो जो हम जीरो और वन यूज करते हैं, बाइनरी इनपुट, बाइनरी इनपुट होता है ये, मतलब दो ही टाइप के पॉसिबिलिटीज हैं, ठीक है, पास या फेल, मान लो यही दो कैटेगरी है, तो वो हो जाएगा binary system of marking type का। तो ये जीरो जो है ये हो गया ऑफ हो सकता है, हम इसको ऑफ बोल सकते हैं, या जीरो का सिग्निफिकेंस लो वोल्टेज भी बोलते हैं, आ, मतलब अलग अलग हो सकता है, लो वोल्टेज हो सकता है। और ये जो है उसका अपोजिट, ऑफ है तो ऑफ का अपोजिट हो जाएगा ऑन, लो वोल्टेज है तो लो वोल्टेज का मतलब हो जाएगा ये हाई वोल्टेज, जीरो करंट है तो ये हो जाएगा मैक्सिमम करंट, ये मैक्सिमम करंट है तो ये जीरो करंट। मतलब जीरो वन का सेंस क्या है कि डायरेक्टली अपोजिट, सिर्फ बाइनरी ही सिस्टम एग्जिस्ट करेगा। तो अब ये अपना बाइनरी सिग्नल जैसे ऐसे होता है, डिजिटल सिग्नल तो ऐसे हुआ, digital analogue signal, analogue signal हो गया ये कि कंटिन्यूअसली कुछ कुछ वैल्यूज हैं, जबकि ये डिजिटल सिग्नल, डिजिटल सिग्नल ऐसे पल्स टाइप का होगा, पल्स टाइप का होगा। ये क्या है, ये बाइनरी सिग्नल है, वेव फ्रंट ऐसा होगा। कुछ टाइम तक ये हाई पे है तो या तो हाई बोलेंगे या बोलेंगे कुछ टाइम तक वन है, फिर जीरो है, फिर कुछ टाइम तक वन है, जीरो है, कुछ टाइम तक ऑन है, ऑफ है, ऑन है, ऑफ है। तो ये सारे क्या है हमारे इनपुट हैं, ये डिजिटल डिवाइसेस हैं। डिजिटल डिवाइसेस में दो इनपुट हैं, दो टाइप के सिग्नल हैं।
सर वो स्टार्टिंग से एक और बार बोल देंगे मतलब साइनोसॉइडल से।
कौन? हाँ, ये जो है एनालॉग सिग्नल है, ये एनालॉग सिग्नल है, और ये क्या है, ये डिजिटल सिग्नल है। डिजिटल सिग्नल, एनालॉग सिग्नल क्या है कि कंटिन्यूअसली वो वैल्यूज कुछ कुछ जो है ये ले रहा है, कंटिन्यूअस वैल्यूज है यहाँ पे टाइम के साथ, कंटिन्यूअस वैल्यूज। यहाँ क्या है कि भाई कुछ टाइम तक वो वन है, मतलब डिजिटल इनपुट मतलब दो ही टाइप के इनपुट हैं, यहाँ तो बहुत सारे इनपुट हैं। तो variable if input is time dependent तो उसको हम बोलते हैं एनालॉग, और input is a constant, constant type का है तो ये हो जाएगा डिजिटल। डिजिटल मतलब है कि भाई ये यहाँ पे हमारा बाइनरी इनपुट है, बाइनरी इनपुट, बाइनरी इनपुट मतलब दो ही इनपुट, जीरो होगा या वन होगा, हाई होगा या लो होगा, यस होगा या नो होगा, ये दो टाइप के ही केसेस एग्जिस्ट करते हैं। तो ये जो डिजिटल सिग्नल है, ये डिजिटल सिग्नल ऐसे किसी वेव फ्रंट के फॉर्म में होंगे। ये जो है अपना ये एनालॉग सिग्नल है, तो अब सपोज करो कि जैसे एंड है, एंड गेट हम लेते हैं, एंड गेट है, AND gate with two inputs. क्या मल्टीपल इनपुट्स हो सकते हैं? हाँ, मल्टीपल इनपुट हो सकते हैं, बहुत सारे इनपुट भी हो सकते हैं। तो अगर ये एंड गेट है, एंड गेट बना हुआ है डायोड से, कैसे कैसे भी करके हमने बनाया है, ये इसका सिंबल हो गया, ये हुआ ए एंड ये हुआ बी। तो इसका जो आउटपुट होगा, आउटपुट हो गया ये सी। तो इसके लिए हम इसका ट्रुथ टेबल, ट्रुथ टेबल मतलब इनपुट और आउटपुट को अगर हम ड्रॉ करते हैं तो ये इनपुट आउटपुट क्या हो जाएगा कि अगर ये ए है, इनपुट ए बी और सी है, तो A and B, A and B को हम लेमैन लैंग्वेज में ऐसे समझ सकते हैं कि ए डॉट बी मतलब product of A and B, A dot B type का है। तो अब जो डिजिटल इनपुट होगा बाइनरी इनपुट के टर्म्स में, तो ए की जो है दो possibilities, high low zero one zero one, B की भी जो है वो पॉसिबिलिटीज, बी की पॉसिबिलिटीज भी हो जाएगा जीरो जीरो वन वन, ये है। तो A dot C, A dot B, A dot B मतलब ए एंड बी दोनों ही चीज अगर हाई होगी तो आउटपुट हाई होगा, मतलब दोनों जब हाई होंगे तभी आउटपुट हाई होगा, दोनों में से कोई भी अगर नहीं होगा तो हाई नहीं होगा। तो सीधा सीधा हम समझ सकते हैं कि हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, डॉट प्रोडक्ट ले रहे हैं, मल्टीप्लीकेशन जैसा ही रहेगा कि समझने के लिए, ऐसा होता नहीं है बट समझने के लिए कि जीरो जीरो मल्टीप्लाई कर दिया जीरो, वन जीरो मल्टीप्लाई कर दिया जीरो, वन जीरो, ये जीरो और ये हो जाएगा वन। तो एंड लॉजिक का मतलब है कि बोथ आर हाई तो हमारा आउटपुट हाई होना है, उस ये इसका लॉजिक है कि इसके इनपुट्स अगर हाई होंगे तो हमें इस एंड, इस एंड पे हमें हाई मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा। जैसे एक, एक लॉजिक इसमें ये समझ सकते हैं कि ऐसा है, जैसे ऐसे बना दिया जाए अपना वो बल्ब से अगर हम रियलाइज करते हैं, बल्ब से अगर रियलाइज करेंगे तो ऐसे टाइप का बनेगा कि, कि हमें यहाँ पे बल्ब ग्लो होता हुआ कब दिखाई देगा, जब ए एंड बी होगा, ए एंड बी। ऐसे केस में क्या होगा, ये बल्ब ग्लो होगा, जब दोनों ही क्लोज होंगे तभी जो है करंट फ्लो होगी। अगर दोनों में से कोई एक ऑफ होगा, एक ऑफ होगा तो ये क्या होगा, हमारा आउटपुट जो है जीरो मिलेगा, मतलब कोई भी बाहर करंट नहीं मिलेगी। ठीक है, दोनों ओपन हो गया या कोई भी एक हो गया। तो एक तो ये तो पार्ट है कि इसका सिंबल क्या है, इसका ट्रूथ टेबल क्या है, इसका जो है बुलियन एक्सप्रेशन क्या है, बेसिक रियलाइजेशन हम कैसे कर सकते हैं, एक डायोड वाला भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। दूसरे टाइप का जो प्रॉब्लम है कि किसी भी गेट का वेव फ्रंट के साथ इंटरेक्शन, मतलब सपोज करो कि ए एक ऐसा इनपुट है, ए एक ऐसा इनपुट है और बी जो है वो ऐसा इनपुट है, ये wave front, interaction of gate with wave fronts. Pulses, pulse आ रहा है भाई कि कुछ zero one zero one zero one ऐसे इनपुट कंटिन्यूअसली आ रहे हैं, कुछ पल्स तुम्हें दिया हुआ रहेगा। Draw output pulse, output pulse. First variety of problem direct, क्या गेट है, क्या फोटो है, क्या ट्रूथ टेबल है, क्या बुलियन एक्सप्रेशन। बुलियन एक्सप्रेशन मतलब हो गया ये अपना जो ए डॉट बी है, ये बुलियन एक्सप्रेशन क्या हो गया। अब फिर दूसरे टाइप का प्रॉब्लम है कि वेव फ्रंट के साथ इंटरेक्शन, वेव्स के साथ इंटरेक्शन, तो सेम ही लॉजिक यूज करेंगे। क्या यहाँ पे मुझे सी वेव फ्रंट और गेट कौन सा है, गेट अपना एंड है, एंड मतलब हमें करना है क्या, डी है, डॉट करना है, डॉट मतलब मल्टीप्लाई करना है, एंड मतलब डी, डी शेप का होगा और डॉट होगा। तो डॉट करेंगे तो देख लो इसको वन बोल देंगे, तो ओवरलैपिंग वाले टाइम हम मार्क कर देंगे, ओवरलैपिंग वाले टाइम को मार्क कर देंगे ऐसे, जहां जहां पे सेम होगा ऐसा, ये सेम सेम है, और उसके बाद फिर डॉट कर देंगे, मतलब ये वन वन तो मल्टीप्लाई करके आ जाएगा वन, जीरो वन तो ये हो जाएगा जीरो, फिर ये जीरो जीरो तो ये रहेगा यहाँ पे जीरो, फिर यहाँ पे वन एंड जीरो तो ये यहाँ पे रहेगा जीरो, फिर यहाँ वन एंड जीरो हाई है, वन एंड जीरो तो इस टाइम में भी ये जीरो रहेगा, यहाँ वन वन तो ये यहाँ पे वन होगा, फिर से ये जीरो जीरो तो ये हो जाएगा। तो ऐसे ओवरलैपिंग टाइम में कोई भी डायोड के साथ हम वेव फ्रंट को जो उसके लॉजिक के से होगा उसको ड्रॉ कर देंगे, तो ये हो जाएगा अपना आउटपुट वेव फ्रंट, समझे।
Yes sir.
तो प्रॉब्लम तो एक जैसे बुलियन एक्सप्रेशन वाला जो है, बुलियन एक्सप्रेशन वाला वो तो ड्रॉ करके अभी देखेंगे। एक प्रॉब्लम, एक वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम कि भाई ये देखो फोटो तो यार इसका तुम्हें थोड़ा ड्रॉ करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा, इसका ट्रूथ टेबल क्या क्या जो बेसिक लॉजिक है वो याद करना होगा। एक प्रॉब्लम ऐसे आता है कि हाँ भाई आउटपुट वेव फ्रंट बना दो, तो आउटपुट वेव फ्रंट भी उसी बुलियन एक्सप्रेशन से हम कर सकते हैं कि जो उसका लॉजिक है उसी लॉजिक को जो डिफरेंट इनपुट के वेव्स होंगे उनको जो है उनके करस्पॉन्डिंग हम टाइम इंटरवल देख लेंगे, और देखने के बाद जैसे मान लो कि अपना एंड गेट के लिए, एंड गेट में क्या है कि डॉट लेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो वन वन तो ये वन हो जाएगा, वन जीरो जीरो हो जाएगा, यहाँ पे वन जीरो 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 है, वन जीरो जीरो है। ये करते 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 हर सेगमेंट के लिए मार्क कर देना है और फाइनली आउटपुट तैयार हो जाएगा।
ठीक है, समझे कुछ?
जी सर।
अच्छा,
और वो एंड के लिए बोला होगा इसीलिए हम लोग ऐसा किए।
एंड के लिए बोला है तब हाँ, कि अगर ऐसा इनपुट हम फीड करते हैं फॉर एंड गेट, ऐसा इनपुट हम फीड करते हैं और गेट के लिए, ऐसा इनपुट फीड करते हैं नैंड गेट के लिए, नॉर गेट के लिए, तो उसी के अकॉर्डिंग सबके लॉजिक के अकॉर्डिंग हमारा आउटपुट चेंज होता जाएगा।
हाँ सर।
स्टेप क्या है कि उस गेट का जो लॉजिक है उसको सेक्शन बाय सेक्शन अप्लाई करते जाना है। ठीक है, चलो भाई एंड करते हैं, नेक्स्ट क्लास में आगे डिस्कस करेंगे।
जी सर। सर।
तो एक बार लॉजिक गेट वाला पढ़ लेना, थोड़ा याद कर लेना। लॉजिक गेट तो याद कर लोगे, याद तो कर
हाँ।
हाँ सर।
लो, याद कर लो। क्वेश्चन जो है उस पर क्या क्या क्वेश्चन है मैं सॉल्व करवा दूंगा अलग अलग टाइप के। ठीक है, तो ये Photo मोटो ये सब कल एक बार सबको लिख के फिर थोड़ा क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे।
Yes sir.
चलो एंड करते हैं, thank you.
Thank you.
Thank you sir.
You sir.
Thank you sir.